वेल गाइस, क्या ऐसा मुझे ही लगा या फिर nick fury सच में कुछ बहुत ही अजीब तरीके से secret invasion के टीजर trailer में हमें बिहेव करते हुए नजर आए, चाहे फिर वो उनके मूड हो या फिर उनके एक्सप्रेशंस हो, उनका चलने का अंदाज, बात करने का अंदाज, सब कुछ वियर्ड लग रहा है। और क्या ऐसा हो सकता है कि जो यहाँ पे निकोलस जेसन फ्यूरी अर्थ पे आए हो स्पेस से, वो असल में कोई स्क्रल ही हो, बल्कि असली nick fury का रोल हमें एंड वाले एपिसोड्स में देखने को मिलेगा secret invasion के यहाँ पे एपिसोड्स में आगे चल के। वेल, ये तो बाद की बात है, लेकिन अगर एक वर्ड में डिस्क्राइब किया जाए, एक लाइन में डिस्क्राइब किया जाए secret invasion के इस trailer को, तो कहा जा सकता है कि this is what a badass invasion should look like. एक मिस्ट्री, एक टेंशन वाला माहौल जो टीजर trailer में आपको दिखाया जाना चाहिए, बिल्कुल हो ऐसा होता है। लेकिन सबसे दो बड़े रीजंस क्यों इस वक्त nick fury जो है ना skrulls के पीछे पड़े हुए हैं। एक तो ये बात हो गई कि गवर्नमेंट की सीक्रेट एजेंसीज में, टॉप लेवल गवर्नमेंट एजेंसीज में वो सारे अपने आप को छुपा के बैठे हैं skrulls. और दूसरी बात ये शील्ड का experimentation on dead Skrulls. Well, ये हिंट पहले ही, ये सीक्रेट पहले ही मार्वल स्टूडियोज ने रिवील कर दिया था कैप्टन मार्वल वाली, वाली मूवी में, जहां पे निकोलस जेसन फ्यूरी जो है एक डेड स्क्रल की बॉडी को शील्ड की सीक्रेट फैसिलिटी में लेके आते हैं और उनकी एनाटॉमी के ऊपर काम किया जाता है। लेकिन इस trailer में अगर आप ऑब्जर्व करोगे ना, हमें एम आई थर्टीन की एक लेडी देखने को मिलती है जिनके हाथ में एक इंजेक्शन होता है। और ये एम आई थर्टीन अगर आप comics में देखोगे तो मार्वल comics में एक ऐसी एजेंसी थी यूके की जो कि बेसिकली यहाँ पे सुपर ह्यूमंस पे एक्सपेरिमेंटेशन, उनको कंट्रोल में रखने का और उनके बारे में बहुत सारी चीजें, बहुत सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठा करने का काम करती थी। और यही लेडी हमें जो है इस टीजर trailer में नजर आती है। और साथ ही में हमें एक मॉरिटोरियम नजर आता है जहां पे बहुत सारी डेड बॉडीज कवर करके है और उनसे काफी ज्यादा चमकती हुई लाइट हमें बाहर निकलती हुई नजर आती। लेकिन इन सारी चीजों का आपस में एक कनेक्शन क्या है, हाइड्रा का, शील्ड का, एम आई थर्टीन की इस लेडी का या फिर डेड स्क्रल वाले एक्सपेरिमेंट का, तो इसका एक बहुत ही बड़ा ग्रैंड स्कीम है जो कि आपको इस trailer से ही समझ जाना चाहिए। तो देखो गाइस, कुछ साल पहले तक 2018 से पहले तक मार्वल स्टूडियोज के पास skrulls के कुछ राइट्स नहीं थे और वो राइट्स फॉक्स स्टूडियो के पास थे। और जब यहाँ पे डिज्नी ने फॉक्स को खरीदा तो वो राइट्स भी ऑटोमेटिकली अब फॉक्स के पास आ गए। अगर आपको याद होगा एक्समैन द डार्क फीनिक्स में हमें कुछ स्क्रल नजर आए थे, लेकिन उनका कंसेप्ट यहाँ पे मार्वल स्टूडियोज के स्क्रल से बहुत ही डिफरेंट था जो कि हमें कैप्टन मार्वल में देखने को मिले था। लेकिन अब यहाँ पे सबसे बड़ा जो सागा सेटअप करने की कोशिश कर रहा है ना Marvel studio throughout the phase four, phase five या फिर phase 6, वह है यहाँ पे mtuants का ओरिजिन दिखाना। और mtuants का ओरिजिन हमें ऑलरेडी दिखाना शुरू हो चुका है। सबसे पहले अगर हम मिस मार्वल की बात करें और, और भी कैरेक्टर्स हमें mtuants के तौर पे यहाँ पे डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज पे फैंटास्टिक फोर में भी नजर आ सकते हैं। लेकिन गौर करना, secret invasion में असल में क्या होगा, जो ये डेड स्क्रल वाला एक्सपेरिमेंट शील्ड ने पिछले दिनों में किया था, हमें यह होता हुआ दिखाई दे सकता है कि हाइड्रा ने इस डेड स्क्रल वाले एक्सपेरिमेंट को काफी सारे ह्यूमंस पे भी अप्लाई किया था, जिसकी वजह से उनमें भी शेप शिफ्टिंग पावर्स जो है आ चुकी थी। यानी कि skrulls की जो रेस है वो अलग तो थी ही, लेकिन अब एक क्रॉस ब्रीड हो चुकी है skrulls और ह्यूमन स्पीशीज को मिला के, और ये किस हद तक हैवोक क्रिएट कर सकता है, एक इन्वेजन का बहुत बड़ा एंगल क्रिएट कर सकता है, ये हम सोच भी नहीं सकते हैं। क्योंकि हमें एक और मिस्ट्री बॉक्स यहाँ पे दिखाई दिया है जिसके सामने हमें डीओडी के कुछ ऑफिसर्स यहाँ पे उसे खोलते हुए नजर आते हैं। अब उस बॉक्स में क्या है, पर्टिकुलरली या तो skrulls को रोकने के लिए, उन्हें शेप शिफ्टिंग से रोकने के लिए, या फिर उनकी एक्चुअल फॉर्म डिटेक्ट करने के लिए कुछ ऐसा जिससे यहाँ पे उस डिवाइस से पता लगाया जा सकता है कि एक्चुअली में ह्यूमन कौन है और स्क्रल कौन है। एक्चुअली में emilia clarke का कैरेक्टर है कि हमारी क्वीन डेनेरियस टारगेरियन का कैरेक्टर जो है एक्चुअली स्क्रल के तौर पर जो है हमें यहाँ पे दिखने वाला है इन सारी चीजों को इन्वेस्टिगेट करते हुए। बट यहाँ पे एक सबसे बड़ा बात है कि एक्चुअली में कौन से स्क्रल का कैरेक्टर वो यहाँ पे प्ले करेगी। यहाँ पे स्पेकुलेशंस के अकॉर्डिंग वो यहाँ पे गाया नाम की स्क्रल का जो है रोल प्ले कर सकती हैं। लेकिन अगर आप comics में देखोगे तो comics में गाया की एक परफेक्ट फैमिली थी जिनके साथ वो ग्रो अप हुई थी, बट अल्टीमेट रिवील किया जाता है कि ये गाया भी जो है एक्चुअली में स्क्रल ही होती है। लेकिन एक और चीज कि एवेट रॉस का कैरेक्टर हमें एम आई थर्टीन के साथ, कर्नल जेम्स रोड्स के साथ, nick fury के साथ मिलकर यहाँ पे इन्वेस्टिगेट करता हुआ दिखाई दे सकता है इन सारी एक्सपेरिमेंटेशन की सीक्रेट्स के बारे में कि आखिर skrulls तो मतलब डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस में है ही, लेकिन इतने सारे skrulls आए कहां से और एक्चुअली में skrulls का अल्टीमेट प्लान क्या है, ये प्लान करते हुए हमें दिखाई दे सकते हैं इन्वेस्टिगेशन के तौर पे nick fury. लेकिन गाइस अगर आपने ऑब्जर्व किया होगा तो यहाँ पे उन सिक्योरिटी स्टेटस जो है निकोलस जेसन फ्यूरी पूछते हैं रोड से कि एक्चुअली में तुम्हारे सिक्योरिटी स्टेटस के बारे में या फिर जो है तुम्हारे जो सूट का एक्सेस है वो किस किस के पास है, तुम्हारी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन तुम किस किस के साथ शेयर करते हो, इन सारी चीज़ों का वेरिफिकेशन वो यहाँ पे जो है रोड से मांगते हैं, जिसके बारे में यहाँ पे रोड्स कहते हैं कि मुझे नहीं पता कि तुम किस बारे में बात कर रहे हो। अब देखो क्या हो सकता है, डीओडीसी के पास भी यहाँ पे जेम्स रोड्स के वेपन्स की इंफॉर्मेशन जो वो यूज करते हैं, जो सूट वो यूज करते हैं, जो वेपनरी उसमें यूज होती है, उसके पास उनकी इंफॉर्मेशन होगी। और यहाँ पे कायदे से डीओडीसी में भी स्क्रल के मेंबर्स होंगे जो कि इस सारी टेक्नोलॉजी को बाहर के लोगों को भेजेंगे या फिर जो है skrulls को यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे all over the world to make the invasion. और अगर आपने ऑब्जर्व किया होगा, हमें प्लॉट जो साइनॉप्सिस जो रिवील करा गया है रिसेंटली डी ट्वेंटी थ्री एक्सपो में, वो यही हमें बताया गया आर्मर वॉर्स का कि यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा कि क्या होता अगर यहाँ पे जो है आयरन मैन की टेक्नोलॉजी गलत हाथों में पड़ जाएगी, जिसका डर आयरन मैन वन से ही यहाँ पे टोनी स्टार्क को सता रहा था। तो हो सकता है कि स्क्रल ही वो अल्टीमेट रीजन बनेगी कि क्यों जो है आयरन मैन टेक्नोलॉजी एक्चुअली में जो है गलत लोगों के हाथ में जाएगी।
और इस एक्सप्लोजन सीन में आप देख सकते हो कि कहीं ना कहीं ये जो लोग हैं ना, ये फ्लैग स्मैशर्स है, जिनके बीच में शायद से जो है कियोस या इनकी इमेज बिगाड़ने के लिए जो गवर्नमेंट में बैठे हुए स्क्रल स्लीपर सेल्स है, उन्होंने यहाँ पे मॉब में धमाका करवाया ताकि इनकी इमेज को बिगाड़ा जा सके जिन राइट्स के लिए ये फाइट कर रहे हैं।
और एक और बात कि यहाँ पे हमें एक टॉप लेवल सिक्योरिटी चीफ को की गाड़ी को उड़ाते हुए यहाँ पे मिसाइल से दिखाई देता है एक हेलीकॉप्टर, जो कि बेसिकली एक कोवर्ट ऑपरेशन हो सकता है, यानी कि वो जो ऑफिसर हमें गाड़ी में बैठता हुआ दिखाई देता है ना, वो भी स्क्रल ही था, जिसको यहाँ पे एक ब्लैक ऑप्स करके nick fury ने एम आई या फिर एम आई सिक्स ने जो है किसी तरीके से उड़ा दिया, खत्म कर दिया, ताकि ये गवर्नमेंट में एक यहाँ पे स्लीपर सेल तो कम हो स्क्रल।
हाँ, एक सीन में हमें nick fury जहाँ पे इन्वेस्टिगेट करते हुए नजर आते हैं, प्रॉब्ली कोई अंडरग्राउंड फैसिलिटी है जिसका मेन होल के थ्रू शायद जाने का रास्ता था, तो वहां पे उनके सामने एक रेवन खड़ा होता है जिसकी तरफ nick fury देखते हैं। प्रॉब्ली यह हमें याद दिलाता है मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस मूवी की, जहां पे स्कारलेट विच जो है ना रेवंस के थ्रू यहाँ पे नजर रख रही थी मल्टीवर्स में या फिर पूरे वर्ल्ड में अर्थ के ऊपर कौन क्या कर रहा है। वैसे ही यहाँ पे स्क्रल के पास भी शायद से कोई सीक्रेट ऐसी सुपर पावर है जिसके थ्रू वो डिफरेंट प्लेसेस पे रेवन के थ्रू यहाँ पे जासूसी या फिर स्पाई जैसी चीजें कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे हमें बेन मेंडलसन का कैरेक्टर जो कि यहाँ पे एक स्क्रल का गला पकड़ता हुआ नजर आता है और उसके बाद बहुत सारे स्क्रल उसी स्क्रल में शेप शिफ्ट हो जाता है। ये हमें बताता है कि कहीं ना कहीं जो है अपनी तरफ जो है बेन मेंडलसन है कि टेलोस के कैरेक्टर को करने की कोशिश की जा रही है। और मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं किसी न किसी पॉइंट पे टेलोस जो है वो nick fury को धोखा देंगे और nick fury भी कुछ सीधे नहीं है, क्योंकि उनका चाल ढाल, उनका एक्सप्रेशन भी कुछ हमें अजीब जैसा लग रहा है, जैसे कि वो किसी और ही मकसद से आए हो या फिर वो एक डुप्लीकेट nick fury की तरह हो।
उनके कैरेक्टर के साथ कोई बड़ी छेड़छाड़ हुई है और वो छेड़छाड़ क्या है ये हमें सीरीज़ में ही पता चलने को मिलेगा। क्या वो स्क्रल थे, क्या असली nick fury की फाइट इस नकली स्क्रल वाले nick fury के साथ होने वाली है? बहुत ही मज़ा आने वाला है। और अगर ये म्यूटेंट वाले skrulls यहाँ पे इन्वॉल्व हुए ना, जो कि एक्समैन से बिलोंग करते हैं, ट्वेंटियथ सेंचुरी वाले फॉक्स से बिलोंग करने वाले mtuants है, तो, तो भाई अलग ही लेवल पे चली जाएगी सीरीज। सो गाइज आप मुझे अपने थॉट्स ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपके इस first look को लेके ये जो trailer हमारे सामने आया है, अ, क्या लगा कि आपके थॉट से कितने ज़्यादा आप एक्साइटेड हो secret invasion के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। मैं मिलता हूँ बहुत ही जल्द आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and be marvellous.